कुछ स्टूडेंट के मन में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एराइज हो रहा है कि एग्जाम मई में होगा या जून 22 में होगा, तो इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा इन्फॉर्म कर दे, आपके मई 22 एग्जाम से रिलेटेड ANNOUNCEMENT आना स्टार्ट हो चुका है। रिक्वेस्ट करेंगे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट या ANNOUNCEMENT मिस ना हो पाए। ध्यान से कुछ बातें को आप लोग सुन लेना। आपका एग्जाम आईसीएआई के रूल में लिखा हुआ है कि आपका एग्जाम मई में और नवंबर में कंडक्ट होता है। पिछले बार आईसीएआई ने जून में एग्जाम कंडक्ट करवाया तो कुछ स्टूडेंट को ऐसा लग रहा है अब फिर से एग्जाम जून में ही होगा। जो स्टूडेंट ऐसा सोच रहे हैं प्लीज़ ऐसा सोचे नहीं, आप अपना प्रिपरेशन मई 22 के लिए करें। मुझे भी पता है कोविड का थर्ड वेव आ चुका है और ये जो थर्ड वेव है थोड़ा पहले आया है। Max to max third wave चलेगा 2 से 3 मंथ और मेरे हिसाब से अप्रैल के मंथ तक आपका थर्ड वेव चला जाना चाहिए और ICAI exam conduct करवा सकता है मई 22 में। इसीलिए छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे आप लोग मई 22 के हिसाब से अपना माइंडसेट रखें। अगर इनकेस आपका एग्जाम मई 22 में नहीं होता है तो लास्ट में आपको कुछ रिवीजन का टाइम मिल जाएगा, उसका बेनिफिट आप लोग ले लीजिएगा। बट अभी से ना सोचे कि आपका एग्जाम मई में नहीं होगा, आप अपना प्रिपरेशन मई 22 के ही हिसाब से करें। आगे आपका मई 22 का एग्जाम का डेट का ANNOUNCEMENT, Exam form कैसे फिल करना, ये सबसे रिलेटेड ये चैनल आपको अपडेट करते रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। आपका कोई भी डाउट है तो यूट्यूब comment बॉक्स ओपन है।
और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात, शेयर कैसे परचेज किया जाता है मैंने डिटेल वीडियो बना दिया। जिन भी स्टूडेंट को शेयर मार्केट में इंटरेस्ट है तो वो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, वो जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और साथ में रिक्वेस्ट करेंगे हो सके तो सपोर्ट कर दीजिएगा उस चैनल पे।
कर देता। अनअकैडमी पे स्टार्ट हो रहा है new batch CA foundation May 22 के लिए। ये क्लास 5 जनवरी 2022 से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको क्या क्या मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेगा, साथ में रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, अनलिमिटेड व्यूज मिलेगा, अपडेटेड नोट्स मिलेगा, साथ में मॉक टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे पहले अनअकैडमी का लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से। उसके बाद जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। अगर आपको ये प्राइस ज़्यादा लग रहा है तो आपको chartered studies 10 coupon code use कर लीजिएगा, एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। लास्ट में एक बार फिर से रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिए ताकि आपको एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट या ANNOUNCEMENT मिस ना हो पाए। और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।